કેન્દ્રીય આરોગ્ય અગ્ર સચિવ લવ અગ્રવાલ દ્વારા પ્રેસ કોન્ફરન્સ કરવામાં આવી રહી છે. સીધા જ જઈશું ત્યાં.
Management of isolation facilities, quarantine, psychosocial care, logistics और सप्लाई चेन मैनेजमेंट जैसे जितने भी संबंधित एरिया से ऑनलाइन रिसोर्सेज जो हैं, क्योंकि अब हम लॉकडाउन की स्थिति में हैं तो फील्ड लेवल पर वर्कर्स को ट्रेन करने के लिए इन सारी ऑनलाइन रिसोर्सेज के बारे में ब्यौरा दिया है। साथ ही आईसीयू केयर और वेंटिलेटर मैनेजमेंट के ऊपर एम्स द्वारा कंटिन्यू ट्रेनिंग्स की जा रही हैं। कोविड 19 से संबंधित जो 11 एम्पावर्ड कमेटी उच्च स्थायी पर बनाई गई थी, वे सभी रिक्वायर्ड अपना एक्शन ले रही हैं और मिनिस्ट्रीज, कंसर्न मिनिस्ट्रीज को अपनी गाइडेंस भी प्रोवाइड कर रही हैं। इसके साथ ही जैसे कि कल आप सबको बताया गया था, भारत सरकार ने कोरोना वायरस इन्फेक्शन को ट्रैक और ट्रेस से संबंधित एक नई एप्लीकेशन आरोग्य सेतु भी कल लॉन्च की थी। इस एक्ट के द्वारा आप अपना रिस्क असेसमेंट कर सकते हैं। साथ ही अगर कभी भी आप किसी कोरोना पॉजिटिव पेशेंट के संपर्क में आते तो इस ऐप के द्वारा आपको नोटिफिकेशन मिल सकता है। मैं आप सबको सूचित करना चाहूंगा कि अब तक 30 लाख लोगों ने इस ऐप को डाउनलोड कर लिया है। यह ऐप हमारी एंड्रॉयड यूजर्स के लिए प्ले स्टोर पर और आईओएस यूजर्स के लिए एप्पल प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। हम सभी लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सभी इस ऐप को डाउनलोड करें, क्योंकि सबकी सेफ्टी से एक की सेफ्टी होगी और एक की सेफ्टी से सबको सेफ्टी प्रदान होगी। इसके साथ ही मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने एग्रीकल्चर मार्केटिंग कमेटी में सोशल डिस्टेंसिंग और सैनिटरी मेजर्स को मेंटेन करने के अपने प्रयासों के तहत जो उनका एक ऑनलाइन पोर्टल है e NAM, that is e national agriculture market, उसको लॉन्च किया है। इस पोर्टल के तहत 16 राज्यों और दो यूनियन टेरिटरीज में जो पाँच मंडियां हैं, उनके अलावा और अतिरिक्त 415 मंडियों को भी जोड़े जाने का कार्यक्रम किया जा रहा है। इसके तहत जो किसान मंडियों में जाने की बजाय वह फिजिकली बिना प्रेजेंट हुए अपनी हार्वेस्टेड प्रोड्यूस, अपनी फसल को बेच सकते हैं। मोबाइल बेस्ड टाइमली पेमेंट से डीकंजेशन को कम करने में और हार्वेस्टेड एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के सीमलेस ट्रांसपोर्टेशन में भी इससे फैसिलिटेशन होगा। साथ ही डिफेंस रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, मेडिकल, पैरामेडिकल और हमारे स्टाफ को सपोर्ट देने के तहत उन्होंने एक biosuit with seamless glue develop किया है, जिसकी अभी टेस्टिंग चल रही है। मैं आपको इसके द्वारा यह अवगत कराना चाहता हूं कि not only DRDO, जितने भी हमारे देश के रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हैं वो हर तरीके से डिफरेंट टाइप ऑफ रिसर्च में जुड़े हुए हैं, जिसके द्वारा कि हम कोविड 19 के मैनेजमेंट के अपने प्रयासों में हर तरीके से सफल हो सकें।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री माननीय डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने भी मरीजों और उनके परिजनों से अपील की है कि वे डॉक्टर और अन्य चिकित्सीय कर्मियों के काम में बाधा न उत्पन्न होने दें। उन्होंने कहा है कि चिकित्सा कर्मी किसी भी प्रकार के दुर्व्यवहार और अवांछित व्यवहार पर उन्होंने चिंता व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि ये कोरोना के योद्धा अपनी निरंतर और निष्ठापूर्वक सेवा के द्वारा कोरोना को नियंत्रण करने के भरसक प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने साथ में ये भी अवगत किया कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं उनके किए हुए प्रयत्नों की तारीफ की थी, उनको प्रोत्साहन किया था। उन्होंने कहा है कि इन कोरोना योद्धाओं के परिश्रमों के कारण ही आज देश में 157 हमारे जो कोरोना रोगी हैं वो स्वस्थ हुए हैं। इनके कठिन परिस्थितियों में काम करने के समय में, गंभीर चुनौतियों के समय काम करने के समय में हमें इनको हर तरह का प्रोत्साहन देने की जरूरत है। इस चीज के लिए भी उन्होंने अपील की है। साथ ही माननीय प्रधानमंत्री जी ने आज सुबह देश को संबोधित करते हुए कहा है कि संकट के इस अनिश्चित समय में भारत ने अभूतपूर्व अनुशासन और सामूहिक भावना दिखाई है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने यह भी कहा है कि 130 करोड़ भारतीय नागरिकों की सामूहिक शक्ति हर एक में है। हमें प्रकाश और आशा की ओर प्रगति करके कोरोना संकट से फैले अंधेरे और अनिश्चितता को समाप्त करना होगा। माननीय प्रधानमंत्री जी ने सभी देशवासियों से 5 अप्रैल को रात 9 बजे 9 मिनट के लिए अपने अपने घरों की बालकनी, छत से दिया, टॉर्च या मोबाइल की फ्लैश आदि कुछ भी जलाकर अंधकार से प्रकाश की ओर बढ़ने का आह्वान, आह्वान किया है। इसके साथ ही आज माननीय राष्ट्रपति जी ने और उपराष्ट्रपति जी ने भी सभी स्टेट्स के गवर्नर्स, लेफ्टिनेंट गवर्नर्स और एडमिनिस्ट्रेटर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस की है, जिसका उद्देश्य स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज की तैयारी की परिस्थिति के बारे में जानना, कमजोर वर्गों के ऊपर मुख्य फोकस करते हुए उनकी हर तरह की जो सहूलियत है उनके ऊपर ध्यान देना, साथ ही रेड क्रॉस और जो हमारे एनजीओज हैं, जो हमारे सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको इन्वॉल्व कर कर इस लड़ाई से हमें आगे निकलना है। इसके बारे में उन्होंने स्टेट के एडमिनिस्ट्रेटर से बात की है। हम सबको समझना चाहिए कि अगर हम लॉकडाउन का पूर्णतः पालन करेंगे, पूर्णतः अवेयरनेस के साथ सभी तरीकों से हैंड हाइजीन, रेस्पिरेटरी हाइजीन और एनवायरनमेंट हाइजीन पर फोकस करेंगे, तो हम हर तरह से संभव है कि हम कोरोना के इस बीमारी से, इस महामारी से मुक्ति पा सकें। धन्यवाद।
धन्यवाद। गृह मंत्रालय के प्रवक्ता।
Home ministry.
તો એક એપ્લિકેશન ખાસ લોન્ચ કરવામાં આવી છે ખેડૂતો માટે. આ સારા સમાચાર ગણી શકાય. ખેડૂતો એપીએમસીમાં ગયા વગર માલ વેચી શકશે. આ એપ્લિકેશન લોન્ચ કરવામાં આવી છે. કોરોના યોદ્ધા સાથે થતા દુર્વ્યવહાર અંગે પણ ચિંતા વ્યક્ત કરી છે. લવ અગ્રવાલ દ્વારા પ્રેસ કોન્ફરન્સ કરવામાં આવી અને આ તમામ માહિતી આપવામાં આવી. સાથે કોરોનાથી અત્યારે જે પરિસ્થિતિ છે તે તમામ માહિતી પણ આપવામાં આવી છે.
मेडिकल फ्रैटर्निटी है उसकी सुरक्षा सुनिश्चित करें। होम सेक्रेटरी ने कल पत्र लिखकर चीफ सेक्रेटरीज को इससे भी अवगत कराया, फिर से अवगत कराया है कि आज से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना पैकेज के अंतर्गत जो डिसबर्समेंट ऑफ बेनिफिट्स होना है उसके लिए सुचारू व्यवस्था करें। लोगों को स्टैगर्ड टाइम्स पे बुलाएं जिससे कि क्राउडिंग ना हो, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें और बैंक ब्रांचेस में पर्याप्त सिक्योरिटी के अरेंजमेंट्स करें। उन्होंने ये भी कहा है कि ये सारे इंस्ट्रक्शंस फील्ड लेवल तक जाएं जिससे कि हम इंश्योर करें कि डिसबर्समेंट ऑफ बेनिफिट्स स्मूथली हो सके और हर एक लाभार्थी को जो उसका बेनिफिट है मिल सके। जैसा आप सबने पढ़ा होगा, तबलीग जमात वर्कर्स के संदर्भ में गृह मंत्रालय ने 960 फॉरेनर्स जो इंडिया टूरिस्ट वीजा पर आए थे और अभी देश में हैं, उनको ब्लैकलिस्ट कर दिया है। लगभग 360 फॉरेनर्स जिन्होंने तबलीग एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट किया था पर अब अपने देश वापस जा चुके हैं, उनके भी खिलाफ ब्लैकलिस्टिंग की प्रक्रिया को को शुरू कर दिया गया है। सभी डीजीपीज और कमिश्नर पुलिस को बोला गया है कि वीजा वायोलेटर्स के खिलाफ डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट और फॉरेनर्स एक्ट के तहत स्ट्रिक्ट कार्यवाही की जाए। मैं आपको एमएचए कंट्रोल रूम के बारे में भी कुछ जानकारी देना चाहूंगी। अभी तक हमारे कंट्रोल रूम में सात हेल्पलाइंस उपलब्ध थी, इनमें बढ़ोतरी की गई है। अब दो नई हेल्पलाइंस इंट्रोड्यूस की गई हैं। 1930 जो हमारा all India toll free number है और 1944 जो हमारी नॉर्थ ईस्ट के लोगों के लिए हेल्पलाइन है। स्टेट्स और यूटीज के भी हेल्पलाइन नंबर्स हमारे वेबसाइट पर उपलब्ध हैं। लोग उनको कॉल करके डायरेक्ट मदद भी ले सकते हैं। पिछले 9-10 दिनों में हम स्टेट्स और यूटीज के मिल के साथ मिलकर कई लॉजिस्टिकल प्रॉब्लम्स और माइग्रेंट वर्कर्स की समस्याओं के निदान में कार्यरत हैं। आशा है कि इस सुविधा से सबको, आशा है ये सुविधाएं सबको उपयोगी साबित होंगी।
धन्यवाद। Now doctor Manoj from ICMR.
नमस्कार। आईसीएमआर की ओर से मैं आपको अपडेट करना चाहूँगा कि currently there are 182 labs in the country which are providing diagnosis to COVID and that includes 130 labs in uh, government sector and 52 labs in the private sector. कल uh, लगभग 8000 सैंपल्स टेस्ट किए गए and this was the highest number of samples that were tested uh, till date. Cumulatively, uh, लगभग 66,000 samples have been tested till date. Thank you.
सबसे पहले गृह मंत्रालय के लिए एक ऑनलाइन क्वेश्चन है। ये जो 960 लोग ब्लैक लिस्ट हुए हैं तबलीग जमात के, क्या ये वर्कर जो है डिपोर्ट करे जाएंगे only after they are tested negative for Covid और they can be sent immediately?
जैसे मैंने कहा कि जो ये 960 फॉरेन नेशनल्स हैं जो ब्लैकलिस्ट किए गए हैं, उनके खिलाफ हम डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट और फॉरेनर्स एक्ट के प्रावधानों के तहत कार्रवाई इनिशिएट कर रहे हैं। Therefore at this stage deportation का uh, सवाल नहीं है, पर एज एंड when deputation होगा वो स्टैंडर्ड हेल्थ प्रोटोकॉल फॉलो करते हुए होगा।
Mister Jitendra Kumar, Univarta. Please use mic, use mic. Please use mic.
Hello, जितने भी अब तक मरीज आए हैं सर, उनमें 50 से नीचे कितने परसेंट हैं टोटल?
सर, मेरे पास ये डिटेल्स अभी अवेलेबल नहीं है कि हमारे पास ये डिटेल्स वैसे हैं अवेलेबल, बट मैं अभी लेकर नहीं आया हूँ, मैं आपको दे सकता हूँ।
Miss Paulami Saha, India Today.
આ સાથે બુલેટિનમાં અત્યારે બસ આટલું જ અને ઝી ચોવીસ કલાકની આપ તમામ દર્શક મિત્રોને એક જ અપીલ, ઘરમાં રહો, સુરક્ષિત રહો. નમસ્કાર.